हेलो ट्रेडर्स, कैसे हो आप लोग? I hope सब अच्छे होंगे। Welcome to CPR trading YouTube channel. अगर आप इस चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन दबा दें ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं आप लोग पास तुरंत पहुंच सके, क्योंकि मैं कोई भी बकवास बात नहीं करता हूं। सारा मैं ट्रेडिंग का टिप्स आपको अच्छे अच्छे देता हूं और उसके बाद मैं रोज़ एनालिसिस देता हूं मार्केट के बीच में भी और मार्केट के बाद में भी। तो end of the day chart भी मैं अपलोड करता हूँ, तो आपको हर जगह पे सब कुछ नोटिफिकेशन मिले। मैं Telegram का भी लिंक डाल दूंगा, Twitter का भी लिंक डाल दूंगा और यूट्यूब पे भी आप बेल नोटिफिकेशन दबा लें ताकि आपको सारा अपडेट मिल सके। और मैं आपको बता दूं कि Telegram और Twitter पे मैं लाइव ट्रेडिंग भी देता हूं फ्री में, तो आप वहां भी कनेक्ट हो सकते हो। तो चलिए हम लोग यहाँ पे देखते हैं कि आज जो मार्केट में मूव आया और इतना बड़ा गैप डाउन ओपन हुआ, तो उसके बाद हमें ट्रेड कैसे करना था और हमें ट्रेड मिला कि नहीं मिला, सब कुछ हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। ठीक है, तो ये nifty का है चार्ट पाँच मिनट का। ठीक है, तो आज आप देखे होंगे कि बहुत बड़ा एक गैप डाउन ओपन हुआ। यहाँ पे अपना सीपीआर था, यहाँ एस वन और प्रीवियस डे लो था। ठीक है, S one previous day low था और मार्केट इधर ओपन हुआ। मतलब मार्केट कहाँ ओपन हुआ फ्रेंड्स, आप देखो S one, S two, S three, S four. और जब भी मार्केट एस फोर के नीचे ओपन होता है तो या तो वो बियरिश होगा, ठीक है, या तो हम लोग को बियर ट्रेड लेना है या तो मार्केट साइडवे जाएगा। ये हमेशा कॉन्सेप्ट रहता है, मैं Telegram पे ही बताया था, आप जाके चेक कर सकते हो। मैं बोला था हमारा व्यू बियरिश ही रहेगा, मार्केट ऊपर जाएगा, जाने देंगे, हमें दिक्कत नहीं है। ठीक है, क्योंकि हर जगह हम लोग पैसा बना नहीं सकते हैं। अब देखिए मार्केट में हुआ क्या, मार्केट यहाँ से नीचे गिरता है, ठीक है, फिर एक पुल बैक लिया, फिर गिरा, फिर ऊपर गया, फिर गिरना चाहा, लेकिन क्या हुआ कि इधर फिर साइडवे हो गया। अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे मार्केट पूरा साइडवे हो गया, यहाँ से लेकर यहाँ तक मार्केट पूरा साइडवे था। ठीक है, क्योंकि हमें कुछ मूवमेंट मिला ही नहीं। पहले ही जो यहाँ पे पाँच दस पंद्रह मिनट में हमें मूवमेंट मिला वही मिला, बाकी फिर कोई मूवमेंट मिला नहीं। मार्केट एक ही जगह पे घूमते रह गया, एक बेस फॉर्मेशन कर दिया। ठीक है, तो अगर मैं आपको बताऊं कि सेम अगर मार्केट ऐसा ही गैप डाउन इतना बड़ा खुलता है, मतलब कि एस फोर के नीचे खुलता है, तो क्या होता है, तो वो भी चार्ट हम लोग देखते हैं इस वीडियो में। जैसे मान लीजिए कि S one, S two, S three, S four, S four के नीचे मार्केट या फिर एस फोर के सामने मार्केट कहीं खुला है, तो उस दिन क्या क्या हुआ है। तो देखिए मैं दो चार्ट लगाया हूँ, चौदह और चौबीस फरवरी। ठीक है, चौदह और चौबीस फरवरी दो दिन सेम टू सेम मार्केट हुआ था। चलिए पहले मैं आपको साथ में दिखा देता हूँ, उसके बाद मैं आपके सामने तीनों चा, तीनों चार्ट को अलग अलग एक्सप्लेन करता हूँ कि कैसे होता है और क्या होता है उस दिन मार्केट में जब इतना बड़ा गैप डाउन ओपन होता है। देखिए पहले यहाँ पे आप देखिएगा चौदह फरवरी की मैं बात कर रहा हूँ, यहाँ नीचे देखिए चौदह फरवरी लिखा हुआ। इस दिन क्या होता है मार्केट, देखिए सीपीआर ऊपर है, ठीक है, सीपीआर कितना ऊपर है देख लीजिए आप, सीपीआर अपना यहाँ पे है, ठीक है, और मार्केट एस फोर के नीचे ओपन होता है, ठीक है, एस फोर के नीचे ओपन होता है, एस फोर पे हाई लगाता है, उसके बाद मार्केट साइडवे जाता है। कहाँ तक साइडवे जाता है आप देखिए, मार्केट यहाँ के बाद इतना दूर साइड में रहता है, ठीक है, इतना दूर साइड में रहा, उसके बाद मार्केट यहाँ से गिरा तो इतना प्रॉफिट हमें दिया, ठीक है। ये हुआ आपका चौदह तारीख के बाद, चौदह फरवरी का। अगर यहीं पे मैं अगर आप चौबीस फरवरी का बात करूँ तो चलिए देखते हैं चौबीस फरवरी को क्या हुआ था। देखिए फ्रेंड्स, चौबीस फरवरी को सेम ऐसा ही चार्ट बना, एस फोर के नीचे मार्केट खुलता है, एस फोर पे हाई लगाता है, ठीक है। आज भी एस फोर पे हाई लगाया, इस दिन भी एस फोर पे हाई लगाया, इस दिन भी एस फोर पे हाई लगाया, ठीक है। आप गौर करना तीनों चार्ट में क्यों लगाया हूँ, ठीक है। अब क्या होता है कि मार्केट नीचे आता है, ठीक है, डे लो तोड़ता है, मार्केट नीचे आता है, लेकिन वहीं से फिर से रिवर्स कर जाता है, ठीक है। फिर मार्केट एक साइडवे में जाता है और कहाँ तक साइडवे रहता है देखो, उसको भी मैं मार्क करता हूँ। यहाँ से लेके यहाँ तक मार्केट एक साइडवे मूवमेंट रहता है, देख लीजिए आप। उसके बाद क्या होता है, ये ब्रेक करता है डे लो, लेकिन फिर से मार्केट थोड़ा ट्रैप करने की कोशिश करता है, उसके बाद मार्केट फॉल करता है, ठीक है। तो लास्ट में मूवमेंट आ रहा है। आप हमेशा देखो कि मूवमेंट जो आया है लास्ट में आया है, ठीक है। यहाँ पे मूवमेंट जो आया है लास्ट में आया है। कितना बजे मूवमेंट आ रहा है फ्रेंड, आप ध्यान देना। यहाँ पे अगर मैं कैंडल करूँ, कितना बजे मूवमेंट आया है, एक बज के चालीस मिनट के बाद, ठीक है। यहाँ पे मैं करूँ दो बज के बीस मिनट के बाद, ठीक है। और यहाँ मैं मूवमेंट करूँ जहाँ पे मार्केट आज ऊपर चला गया तो दो बज के तीस मिनट के बाद। तो आपको समझ में आ गया कि मार्केट में कब कब कर रहा है। मार्केट क्लोज होने के मतलब समझ जाइए एक बजे से लेके तीन बजे के बीच मार्केट में ये मूवमेंट आ रहा। पहले मार्केट में कुछ नहीं हो रहा। तो आप हमेशा याद रखना कि जब भी मार्केट एस फोर से नीचे ओपन हो तो हमें बहुत देर तक बैठे रहना है मार्केट में, ट्रेड लेकर अपना एस एल हिट नहीं करवाना है, ठीक है। क्योंकि मूवमेंट हमने देखा कि यहाँ पे एक चालीस में मूवमेंट आया, यहाँ पे अप्रोक्स पौने तीन बजे मूवमेंट आया, यहाँ भी समझिए लास्ट लास्ट में ही मूवमेंट आया, ठीक है। तो यही कुछ होता है जो कि आपको चार्ट देखने के बाद समझ में आएगा। तो इसलिए मैं तीनों चार्ट आप लोग के लिए लगा दिया था ताकि आप लोग अच्छे से समझ सको। तो चलिए अब कल का एनालिसिस करते हैं कि कल bank nifty कैसे परफॉर्म कर सकता है। अगर आज इतना बड़ा गैप डाउन ओपन होगा तो कल मार्केट में क्या हो सकता है। उसके लिए अपन क्या करते हैं, उसके लिए अपन पाँच मिनट के चार्ट पे आते हैं जिसमें टुमारो सीपीआर अपन लगा चुके हैं, ठीक है। अब हमें क्या करना है फ्रेंड्स, हमें इंपॉर्टेंट लेवल मार्क करना है, ठीक है। जो कि मार्क है बस मैं उसे एक्सटेंड कर देता हूँ, ठीक है। जैसे इसे मैं एक्सटेंड किया, ये क्या है अपना, ये ग्रीन लाइन है, ये है अपना S one, sorry R one, ठीक है, ये आर वन हुआ। और उसके ऊपर जो लाइन आपको दिख रहा है वो क्या है, प्रीवियस डे हाई।
ये वाला लाइन जो मार्केट कल का हाई था वो क्या होगा, प्रीवियस डे हाई, ठीक है। तो दो लेवल हमने मार्क कर लिया। आप बस ध्यान से देखना कि मैं क्या क्या मार्क कर रहा हूँ ताकि आप लाइव मार्केट में ट्रेड लो तो ना आपको किसी का टिप का ज़रूरत पड़े, ना आपको किसी के सजेशन का ज़रूरत पड़े, आप खुद से मार्केट में ट्रेड ले सकते हो। ये देखिए यहाँ पे मार्केट लो था तो ये मैं लगा दिया प्रीवियस डे लो, ठीक है, कल का ये लो था। अब लगाना बस एक ही लेवल लगाना है, वो कौन सा है, एस वन, ठीक है। इसको मैं रेड कर देता हूँ। चलिए सब लेवल में मैं लगा लिया। अब मैं क्या करता हूँ, आप लोग को एनालिसिस में थोड़ा और जान डालने के लिए मैं क्या करता हूँ, option chain एक बार चेक करता हूँ, ठीक है। अगर मैं bank nifty का option chain में आता हूँ तो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, चलिए मैं दिखाता हूँ कि कहाँ कहाँ ओ आई ज़्यादा है, ठीक है। एक तो ओ आई यहाँ पे ज़्यादा है, ठीक है, एक ओ आई यहाँ पे ज़्यादा है कॉल तरफ। और अगर मैं पुट का बात करूँ तो पुट में ओ आई कहाँ पे ज़्यादा है, आप देखो तो आपको दिखेगा कि यहाँ पे ओ आई ज़्यादा है और ये क्या है, तैंतीस हज़ार, ठीक है। मतलब कि क्या है, पुट क्या काम करता है, पुट हमें काम करता है सपोर्ट का, ठीक है, ये आप याद रखना। और यहाँ पे जो कॉल रहता है वो क्या काम करता है हमें, रेसिस्टेंस का, ठीक है। तो ये कौन सा लेवल है, तैंतीस पाँच सौ, और ये कौन सा लेवल है, चौंतीस हज़ार। तो तैंतीस पाँच सौ और चौंतीस हज़ार क्या हो गया हमारे लिए, रेसिस्टेंस। तो चलिए हमें पहले इसे मार्क करना होगा, तो इसे पहले मार्क कर लेते हैं। अब मैं क्या करता हूँ, मैं सबके सामने अब लिख देता हूँ ताकि आप लोग समझ पाओ, ठीक है। ये सब मैं हटा देता हूँ। अब देखिए, अब ध्यान से समझिएगा, ये है अपना सपोर्ट, ठीक है, ये है अपना सपोर्ट, ठीक है, ये है प्रीवियस डे लो, ठीक है, प्रीवियस डे लो है, ओके। यहाँ पे है अपना सीपीआर, ठीक है, और यहाँ पे है रेसिस्टेंस, ठीक है, और यहाँ पे रेसिस्टेंस, ये है रेसिस्टेंस, ये है प्रीवियस डे हाई। सारा लेवल आपके पास मार्क है। अब देखिए हम लोग डिसाइड करते हैं कि मार्केट में क्या-क्या हो सकता है अगर तीन केस में मार्केट ओपन हो। वो कौन सा तीन case, flat, gap up, gap down. अगर मार्केट फ्लैट ओपन होता है तो क्या होगा फ्रेंड्स, यहाँ पे सीपीआर है और फ्लैट ओपन होगा मतलब क्या होगा, मार्केट सीपीआर के नीचे रहेगा। और जब भी मार्केट सीपीआर से नीचे रहेगा तो सीपीआर क्या करेगा, रेसिस्टेंस का काम करेगा। और जस्ट रेसिस्टेंस के ऊपर तैंतीस हज़ार पाँच सौ पे एक और रेसिस्टेंस है ओआई का, ठीक है। तो हो सकता है यहाँ से मार्केट रिजेक्शन ले और प्रीवियस डे लो तक आए। और अगर प्रीवियस डे लो एस वन जहाँ पे आज मार्केट दो तीन बार सपोर्ट लिया है, आप देखो यहाँ पे, अगर वो ब्रेक कर देता है और एस वन ब्रेक कर देता है तो मार्केट फिर यहाँ तक आ सकता है जो कि तैंतीस हज़ार तक है। और तैंतीस हज़ार एक क्रूशियल लेवल है, अगर तैंतीस हज़ार ब्रेक हो गया तो मार्केट और फॉल होगा यहाँ से, ठीक है।
इतना आपको समझ में आ गया। अब दूसरा केस देखते हैं कि अगर मार्केट फ्लैट ओपन हुआ लेकिन मार्केट में ज़्यादा मोमेंटम नहीं होगा तो हमें कैसे पता चलेगा मोमेंटम नहीं होगा? अगर मार्केट यहीं पे खुलता है, यही लेवल पे ओपन होता है, ठीक है, इसे मैं रेड ले लेता हूँ, यही लेवल पे ओपन होता है, लेकिन मार्केट में क्या होता है, यहाँ से ऊपर जाता है, रेसिस्टेंस लेता है, नीचे आता है, रेसिस्टेंस लेता है और यहाँ सपोर्ट ले लेता है, और उसके बाद मार्केट यही दोनों जोन के बीच में घूमते रह जाएगा, ठीक है, क्योंकि ऊपर सीपीआर का काम करेगा, सीपीआर क्या है, रेसिस्टेंस का काम करेगा, समझ गए। अगर मार्केट गैप अप ओपन होता है, मतलब सीपीआर के ओपन, अगर मार्केट सीपीआर के ऊपर ओपन होगा तो हम ज़्यादा बड़ा टारगेट नहीं देखेंगे, और ज़्यादा बड़ा टारगेट तभी देखेंगे जब R one previous day high broke हो जाएगा। मतलब कि अगर मार्केट यहाँ खुलता है और ऐसे जाता है तो ये टारगेट आपको लेना होगा तो स्काल्पिंग छोटा मोटा कर सकते हो, नहीं तो जब तक ये लेवल ब्रेक ना हो हम लॉन्ग में एंटर जल्दी नहीं करेंगे, ठीक है, ये आप समझ गए होंगे। और दूसरा कि अगर बहुत बड़ा गैप अप खुलता है, ठीक है, अगर बहुत बड़ा गैप अप खुलता है तो ये लेवल भी है जो तो चौंतीस हज़ार है, एक तो राउंड नंबर है, राउंड फिगर बहुत बड़ा मार्केट में काम करता है, तो यहाँ से मार्केट फिर से नीचे आ सकता है सीपीआर तक, ठीक है, समझ गए। अब चलिए मैं देखता हूँ कि अगर मार्केट गैप डाउन ओपन हो तो क्या होगा, ठीक है। अगर मार्केट गैप डाउन अगर गलती से ओपन हो जाता है तो क्या होता है, अगर मार्केट इधर कहीं गैप डाउन ओपन होता है तो ये इसको सपोर्ट देगा तैंतीस हज़ार, और जो मैं बताया तैंतीस हज़ार क्रूशियल लेवल है, अगर तैंतीस हज़ार क्रॉस किया तो मार्केट यहाँ से और गिर सकता है। अब चलिए मैं वन आवर और वन डे का चार्ट में देखता हूँ कि वन आवर और वन डे का चार्ट में हमें कौन सा कौन सा लेवल मिल रहा है जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, तो उसको हमें देखना है। देखिए फ्रेंड्स, मार्केट आज यहाँ पे था, ठीक है, हाई यहाँ लगाता है। अब देखिए क्रूशियल लेवल हमारे लिए क्या है, तैंतीस हज़ार छः सौ छप्पन जो है, जो कि तैंतीस हज़ार छः सौ छप्पन यहाँ पे आप देख रहे हो, ये क्या है, एस वन, ये है एस टू, वीकली सीपीआर जो वन आवर के चार्ट में लगा हुआ, ये एस टू है। एस टू क्या करेगा, रेसिस्टेंस का काम करेगा, ठीक है। और अगर प्रीवियस डे लो ब्रेक होता है तो कहाँ तक आएगा मार्केट, यहाँ तक बत्तीस हज़ार नौ सौ सत्तर साठ तक अप्रोक्स मार्केट आएगा, ठीक है, यहाँ तक आ सकता है, आप समझ गए। और अगर ये लेवल ब्रेक हुआ तो फिर मार्केट कहाँ तक जाएगा बताइए, मार्केट कहाँ तक जाएगा? मार्केट आप अगर वन आवर का चार्ट में देखोगे कि अगर वो लेवल ब्रेक हो जाता है तो मार्केट का फिर क्या कंडीशन होने वाला है आप देख सकते हो। तैंतीस हज़ार नौ सौ, सॉरी बत्तीस हज़ार नौ सौ साठ, अगर बत्तीस हज़ार नौ सौ साठ मतलब इधर कहीं अगर इधर लेवल ब्रेक हो जाता है तो आप देखोगे कि ये पूरा जोन चला गया, ठीक है, ये जोन ब्रेक हो गया इतना। अगर ये ब्रेक हो जाता है तो उसके बाद सपोर्ट हमें क्या मिल रहा, इकतीस हज़ार छः सौ पच्चीस पे, तो मार्केट डायरेक्ट इकतीस हज़ार पे आ सकता है। लेकिन इतना जल्दी गिरेगा नहीं, अगर गिरना भी होगा मार्केट को तो उससे पहले अगर कोई और सपोर्ट होगा मार्केट में तो वो ले सकता है।
तो उससे पहले अगर और कोई सपोर्ट होगा मार्केट में तो वो ले सकता है, ठीक है। तो आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा कि मार्केट कल कैसे वर्क करेगा। तो आपके लिए मैं क्या करता हूँ, एक डायरेक्शन बना देता हूँ ताकि आप लोग को ज़्यादा आसानी हो। देखिए मैं पहले मैं फ्लैट का बना रहा हूँ, ठीक है। अगर मार्केट फ्लैट ओपन होगा जहाँ पे क्लोज हुआ है, सीपीआर से रेसिस्टेंस लेगा, ठीक है, लोअर लो बनाएगा, लोअर हाई बनाएगा, market previous day low S one तक आएगा, ठीक है। ये हुआ पहला केस। अब क्या होगा कि यहाँ अगर ग्रीन कैंडल बन गया, ठीक है, मैं लिख देता हूँ यहाँ पे कि यहाँ अगर ग्रीन कैंडल बन गया और यहाँ मार्केट सपोर्ट लिया, ठीक है, ग्रीन कैंडल बन के अगर मार्केट सपोर्ट लेता है यहाँ पे, तो फिर हमें क्या दिखेगा, हमें दिखेगा यहाँ से रिवर्सल, ठीक है, हमें यहाँ से रिवर्सल दिखेगा जो कि मार्केट सीपीआर उसको अट्रैक्ट कर सकता है। ये हुआ पहला केस। दूसरा केस में क्या होगा फ्रेंड्स, दूसरा केस में ये होगा कि अगर मार्केट फ्लैट ओपन होता है, ठीक है, फ्लैट ओपन होता है, लोअर लो बनाकर लोअर हाई बनाकर इधर आता है और इस जोन को ब्रेक कर देता है, तो मार्केट यहाँ तक आ सकता है। और अगर ये ब्रेक हो गया तो फिर मार्केट बहुत बड़ा एक फॉल दे सकता है, ठीक है। दो केस आप समझ गए, और दोनों क्या था, फ्लैट का केस था। और यहाँ पे मैं बता दूं कि यहाँ पे green candle sorry red candle close होना चाहिए दोनों के नीचे, ठीक है, समझ गए आप। अब देखो, अब दूसरा केस मैं बताता हूँ कि अगर मार्केट गैप अप ओपन हो, अगर मार्केट गैप अप ओपन होता है तो क्या होगा हमारा केस, अगर मार्केट गैप अप ओपन हो जाता है और इसके ऊपर चला जाता है सीपीआर के ऊपर, तो क्या होगा, मार्केट सीपीआर पे सपोर्ट ले सकता है। और मार्केट जब सीपीआर पे सपोर्ट लेगा तो हम क्या एक्सपेक्ट करेंगे कि प्रीवियस डे हाई आर वन तक टारगेट अपना रहेगा, ठीक है। ये हुआ केस फर्स्ट। देखिए हर केस में मैं दो दो तीन तीन केस बता बताऊंगा आपको, ताकि आप लोग को ज़्यादा आसानी हो लाइव मार्केट में ट्रेड लेने के लिए। अब दूसरा देखिए कि अगर मार्केट क्या होता है, अगर इसको ब्रेक कर देता है, previous day low previous day high S one को ब्रेक कर देता है, तो अपना यहाँ तक टारगेट सेकेंड आ जाएगा, आप समझ गए। या फिर अगर बहुत बड़ा गैप अप ओपन होता है, बहुत बड़ा गैप अप ओपन होता है और ये रेसिस्टेंस का काम करता है अगर, तो मार्केट क्या करेगा, अगर इस जोन को ब्रेक किया तो मार्केट फिर से सीपीआर के पास आ सकता है, ठीक है। आप इतना समझे। अब लास्ट केस अपने पास क्या बचा, गैप डाउन का, तो वो भी मैं दिखा देता हूँ आपको। अगर मार्केट गैप डाउन ओपन होता है S one previous day low के नीचे, तो क्या होगा, मार्केट लोअर लो बनाएगा, यहाँ रेसिस्टेंस लेगा और उसके बाद मार्केट एक फॉल कर सकता है नीचे, ठीक है। या तो अगर मार्केट गैप डाउन ओपन होता है तो मार्केट क्या करेगा, इसी जोन से सपोर्ट लेगा, ठीक है, और सीपीआर तक अट्रैक्ट हो जाएगा। तो आई होप आप लोग को इतना समझ में आया होगा। अगर समझ में आया तो प्लीज़ मेरा वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर करें ताकि बहुत लोग के पास ये वीडियो पहुंच सके। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.